हेलो लेडिस नमस्कार चलिए आज आपको यह प्रोड़क्ट जो कि ओज्वमेक्स ब्रांड का हैजल प्रो यह हेयर इस्टेटनर है प्रोफेश्टल हेयर इस्टेटनर है ठीक है इसका कलर जो रोज बोल्ड है यह टाइटेनियम कोटेट प्लेट है इसमें और फ्लोटिंग प पाउच भी दिये हुआ है चलिए तो यह आपका आउटर पैकेजिंग हम दिखा रहा है तो रोटेट करिएगा मैं यह देखिए यह आपको यह इसकी पैकेजिंग है यह लिखा हुआ है ठीक है और इसकी प्राइज में आपको बता देता हो इसकी प्राइज है वो 3300 है आपको यह मार्केट में इजली 20 पर्सेंड थाटू तर सुन पे आपको मिल सकता है जैसा आपका मार्केट में रेट चलना हो ठीक है चलिए इसकी अन्बॉक्सिंग पहले करते है खुलिए गस्पोगा इसके अंदर वारंटी काड रहता है यूजर मैनुवल रहता है ठीक है और यह ऐसे कबर में आता है ठीक है यह कबार आता है और यह प्रोड़क्ट है आपको जह दिख रहा है प्रोड़क्ट को सामने के दिखाईए यह प्रोड़क्ट है इसको पूरत भुमा के दिखाईए चार और से यह प्रोड़क्ट है आपको यह एक्चुल प्रोड़क्ट है यह मॉडल नंबर आपको ब्लीट दिख रहा होगा मैंने एक रिपीट राई कर रहा हूँ ठीक है छलिए इसको आपको यूस करके दिखलाते हैं कि कया सा टब्लोग करते हैं था कर देखे इसको यहां यह रेट लाइट जलता है इसको आपको on button दबाना है,on दबाते ही यह green light जनने लएगा, आपको जितने पर temperature set करना है, आप उतने पर push करिएगा, जब फुरेंग हजा लोगा है जो फुटते हो डाइगा इसको मेघ करना देते हैं यह मेघ सबाइग को इसको हीट हो देते हैं यह अभी हीट हो रहा है यह आप देखिएगा ब्लिंक हो रहा है तो आपको छेली थोड़ा सा बता देता है कि टाइटेनियम कोटेट और और सेरेमिक कोटेट हेर स्टेटनर पर क्या अंतर है और क्यों यूज करना चाहिए तो जो टाइटेनियम कोटेट प्लेट होते हैं जो स अच्छा होता है कि इसमें हीटिंग पावर ज्यादा होती है और यह डेली यूज नहीं कर सकते हैं अगर आप इसको अगर आप परस्णल यूज के लिए इस्तमाल करना चाहते कि आप जैसे हर दूसरे तिसरे दिन अगर आप इससे हर स्ट्ट कर रहे हैं तो आपके हेर इससे यह अगर यूज करना है तो आप प्रिफ्रडक्ट हीट हो गया है और ग्रीन लाइट अब लिंक नहीं करना है मलए यह तो हम जो बता रहे थे आपको यह बता रहे थे कि अगर जैसे आप अगर अपने पर्सुनलीज के लिए और ज्यादा अगर इस्तमाल करते हैं आप कोई प तो महिने में 2-4 बार करते हैं हथे में एक बार दो बार करते हैं तो आप कोशिस करिए कि आप सेरेमिक प्लेट वाले ही हारिष टेनर्स से बाल आपके जगा डैमेज आगे चली देखते हैं इस वह रिजल्ट कैसा है यह आपको दिख रहा होगा यह कमप्रिटली हीट हो कीपने देटी इंपावर इसके अच्छी है, अच्छा दिन करता हूँ तब इधियर इस्टेटर यूज़ करते समझ ध्यान से काम कर लिए कि आपके फ्येस पे उना जाए अभी लिए आप तक से कर लिए, अंदर कित्रफ इस्टेटर के समझ कर लिए आपको दिख रहा होगा, बाल सीधा करिएगा, यह स्टेटर आपको दिखर होगे एक बार ऐसे करिएगा, बाल को थोड़ा से लेर लिजेगा हाथ को, यह ऐसे पकड़िएगा इधर वाल आप दीजेगा, कभी भी कोशिस करिए, मैं ऐभी ऐसे कर रहा हूँ लेकिन आपका भी भी स्टेटर अगर खुश से करते हैं, तो उस हाथ में पकड़ के पकड़िए, बता रहा हूँ और क्योंकि आपका इधर क्या फेस के अपवर्ट डायरेक्शन में रहागा, तिससे आपको जलने की चांसेश कम रहेगी ठीक है? बस करिए, और बाल दूसरे बाल निकालिए, पीछे से काथ बाल और निकालिए चली तो ये थोटा सेसेशन लेकर एक बर इनसेट करवाकर दिखलाते हैं फिर से करिएगा एक बर और तो ये स्टेट तो कर दिया, अब इससे आपको हम करल करकर दिखलाते हैं कि करल भी पॉसिबल है या नहीं करल करने के लिए बाल को ऐसे पकड़िए, पहले ऐसे स्टेट पकड़िए, फिर इसको अंदर के साइड घुमाईए, एक पर घुमाईए, छोड़िए गा, ये बाल अभी में नेक करके करल लिखाया, आपको दिखाता हूँ, करल कैसे पकड़िए, आपको थोड़ा सा बाल अदर के लिखाया, आपको अदर के लिखाया, आपको अदर के लिखाया, आपको दोर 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 दिख रहा होगा आपको बाल कोपर्ली करना हो रहा है ठीक है आपको लेक्ष्पका एक कामे कर देख लाता है इस ट्रेक्टर को ऐसे सीड़ पहले है यह ऐसे यहां पर अंदर पितल पुमाईए यह पुमाईए और यह बाल है इसको बहसी लखाए और लिए तो आप सीख गया होंगे देख रुखिय में इनसे करवाता हूं इस ट्रेट का इससे होता है लीजिएगा पकड़िएगा मैं अमदर साइड अपने साइड घुमाना है अंदर साइड यह इसको अंदर के और करियेगा एक और एक दो और ये बाल को आपको ऐसे करना है बाल को पक्ड़े रही है धीरे धीरी नीचे लाते रही है लाते रही है छोड़िये ये देखिए ये ऐसे करल करत किया जाता है तो आप सीख गया होंगे करल कैसे करना है आप पतले बाल करके इनको दिखाएए थोड़ा दियान दिजेगा यहां पर थोड़ा से साइट पकड़िएगा ठीक है अंदर के रुख माईए अपने सरफ हाँ वन तू ठीक है ध्यान दिजेगा अपने स्कीन बचा करके छोड़िएगा इसको हाँ यह लटक गया अभी दिर दरी निचे किजी अगर दिखना होगा आपको छोड़िएगा तो यह करल करने का फरीका है अगर आपको शौट करल करना है कम करल करना है पूरे बाल को नहीं करना है तो यह दिखे भी इनके इतने मैंने करल कर दिये हैं अभी इस बाल को करके दिखलाते हैं अगर आपको सॉर्ट एरिया में करना है तो आप यहां से करिए इसको सीर इस्टेट करिएगा कभूं लॉंग कर नहीं करना सौट करना आँ अपटिया बस करी हीट हो गया है यहां पर अपके पकड़िये कि स्टेटनर यहां लगाई एक बारण धुवहें आपने तरफ अंदर के तरफ। आप इसको घुवुमा यह ए干 फिर उबर और ठीक है जान दीजेगा दो बार गुमाना है बाल को खीचिए ठीक है इनका कर्लिंग हो रहा है आप देख रहे होंगे एक लास्ट में करके दिखा देता हूं तचा है एक लाँ के अवाल देखा देघ। लाँ फ्सक देखा रहा हुआ है तेखी है यह पुमान पड़ में यह थे तक देखा है जारी कि शोंगे लगा है कर दो कर दो कर दो कि मैंने ज्यादा जीक वादर बंद कर दिया था इसलेगा डिपीट करता हूं अभी कीजिट कर दागी अगर ठीक नाओ तो देरे जरे कर दो तो यह आपको दिख रहा होगा तो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो चैनल को लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करें थैंक्यू धन्यवाद नमस्कार